शांत रहिए शांत रहिए शांत रहिए साथियों बहुजन क्रंति मोर्चा के द्वारा सारे देजभर में हम लोगों ने परिवर्तन यात्रा निकालने का संकल्प घोशित किया था हमारे पास ऐसी कम से कम छे मेने की परिवर्तन यात्रा निकालने का हमने संकल्प किया था कन्या कुमारी से काश्मीर तक और काश्मीर से दिली तक मगर ऐसी यात्रा निकालने के लिए हमारे पास तजर्बा नहीं था तक 32 दिन की परिवर्टन यात्रा 42 डिगरी सेलसियस तापमान से लेकर 48 डिगरी सेलसियस तापमान में हमने ये परिवर्टन यात्रा महारा स्टा में निकाली थी और उसके द्वारा जो तजर्बा हापिस हासिल किया गया उस तजर्बे को अधार बनाकर हमने छे मैने की परिवर्तन यात्रा साथ अगस्त दो हजार अठा से शिवनी मद्यपरदेश से शुरू की और आज भारत के छे राज्यों में परिवर्तन यात्रा चल लही है और ये जनवरी फरवरी तक चलेगी तो लगभग 441 जिलों में इस साल ये परिवर्तन यात्रा चलेगी और अगले साल ये 556 जिलों में चलेगी एकत्तीस राज्यों में चलेगी ये परिवर्तन यात्रा साथियों इस देश में हमने परिवर्तन करने के लिए निकाली है इस देश में परिवर्तन क्यों होना चाहिए इसे जानना और इसे समझना बहुत जरूरी है इसलिए ये बात मैं आप लोगों को बताना चाहता हूँ आज अनसोचित जाती और जनजाती के लोगों पर सारे देजभर में अन्याय अत्याचार हो रहा है और उनके अन्याय अत्याचार को रोकने के लिए जो इट्रोसिटीज एक्ट बनाया गया था उसे प्रभाविहिन करने के लिए शाशक वर्ग के लोगों ने नियाई पालिकां के द्वारा जो आदेश निकाला था उस आदेश की वज़े से अनियाई और अत्याचार और बढ़ने वाला था इसलिए सारे देजवर में जो भारत बंद करवाया गया था उस भारत बंद में भारती जनता पार्टी के लोगों ने अनुसुचित जाती और जन जाती के तेरा लोगों को गोली से मारा आप लोगों को ये जानकारी नहीं होगी ये जानकारी मैं आप लोगों को बताना चाहता हूँ कि दो अपरेल को जो भारत बंद करवाया गया था भारती जनता पार्टी के लोगों ने तेरा अनसूचित जाती जन जाती के लोगों को गोली से मारा और जब इस एट्रोसिटी एक का विरोध करने के लिए सबरनों के द्वारा मोर्चा निकाला गया उन्होंने रेल गारिया रोकी बसे जलाई मगर पुलीस वालों ने उनको साथ सयोग दिया और उनका एक भी आदमी नहीं मरा ये भेदभाव है ये सबिधान के विरोध में भेदभाव करने का काम हो रहा है ऐसे लोगों की सत्ता पर नियंतरन हो गया है जो लोग देश के सबिधान को नहीं मानते हैं सबिधान की शपत लेकर प्रधान मंत्री बनते हैं नरिंद्र मोदी ने संसद में कहा था हमारा एक ही धर्मगरंत है और उस धर्मगरंत का नाम है भारत का सबिधान ये नरिंद्र मोदी ने सविधान संसद में कहा था मगर जब दिल्ली के अंदर जंतर मंतर पर सविधान जलाया जा रहा था तो दिल्ली की पुलीस जो सिंटल गौर्मिंट की पुलीस है वो सामने देख रही थी अगर यही अनुसूची जाती जन जाती पिछड़े वर्ग और माइनरिटी के लोगों ने सविधान को जलाया होता तो एनी पुलीस ने उनको गोली ऐसे बढ़ा दिया होता मगर वो लोग जिनका सविधान पर यकिन नहीं है विश्वास नहीं है वो सविधान को जला रहे थे पुलीस के सामने जला रहे थे यह देश में हो रहा है और बिजेपी के लोगों की सेव होने की वज़े से ऐसा हो रहा था इसे समझना इसे जानना बहुत ज़्यादा जरूरी है इसलिए यह बात जानकारी के लिए मैं आप लोगों को बता रहा है दूसरी बात साथियो इस देश में आज नरिंद्र मोदी कहते हैं वो पिछडे वर्ग के प्रधान मंत्री है और अगर वास्तों में पिछडे वर्ग के प्रधान मंत्री है तो पिश्णे वर्ग के लोगों की जाती आधारित गिंती होनी चाहिए इसके लिए मुलाहिम सिंग यादो जी ने शरद यादो जी ने और लालु यादो जी ने जब संसद तीन दिन बंद किया था बंद करने के बाद संसद में भारतिय जनता पार्टी की सुश्मा स्वराज और दूसरे नेताओं ने वादा किया ताकिक करेंगे अब उन लोगों की सरकार आ गई है उनका प्रधान मंत्री आ गया है और प्रधान मंत्री स्वेम बैकवर क्लास का है अगर कहते हैं और अगर कहते हैं तो फिर जाती आधारित गिंती करने के लिए उन्होंने सुप्रिम कोड में नरिंद्र मोदी की सरकार ने सुप्रिम कोड में हलप नामा दाखल किया कि पिछडे वर्ग की जाती आधारित गिंती नहीं होगी इस देश में हिजणों की गिंती हो रही है इस गेत में जानवरों की गिंती हो रही है कुत्ते बिल्यों की गिंती हो रही है जंगली जानवरों की गिंती हो रही है मगर पिछडे वर्ग के लोगों की गिंती नहीं हो रही है और ना होने की वजे से पिछड़े वर्ग के कल्यान की योजना नहीं बन रही संख्या की जानकारी होगी तब तो विकास का अजंडा बनेगा अरे संख्या की जानकारी ही नहीं है तो नरिंद्र मोदी के साड़े चार साल पूरे हुए एक नया पैसा नरंद्र मोदी ने बजेट में पिछड़े वर्ग के कल्यान के लिए नहीं दिया नरंद्र मोदी पिछड़े वर्ग के कल्यान के लिए विकास के लिए देली भाशन करता है विकास होना चाहिए अरे तो पिछडे वर्ग को पैसा देगा तब न पिकास होगा एक नए पैसे का बजेट प्रावधान नहीं किया एक नए पैसे का बजेट में पैसा नहीं दिया विकास कैसे होगा नरिंद्र मोदी घंटे घंटे भाशन करता था 15 अगस को देड़ घंटा भाशन किया, भाशन का विकास हो गया, नरंद्र मोधी के भाशन का विकास हो रहा है, मगर विछडे वर्ग के लोगों का धरातल पर कोई विकास होता हुआ, दिखाई नहीं दे रहा है, इसलिए साथियों विछडे वर्ग के साथ भी धोकादडी हो रही है आपको सुनकर हैरानी होगी 314 बच्चे पिछडे बर्ग के I.A.S हो गए I.P.S हो गए I.R.S हो गए नरिंदर बोधी के पास फाइल गई फाइल को उन्होंने रद्ध कर दिया पिछडे बर्ग के लोग I.A.S की परिक्षा पास किये थे I.P.S की परिक्षा पास किये थे 314 बच्चे I.A.R.S की परिक्षा पास किये थे दो साल का ट्रेनिंग लालबादुरि इंस्टिट्योट मसूरी में पास भी किये थे इसके बावजूद भी नरिंदर मोधी ने उनको किसी प्रकार का पोस्टिंग नहीं दिया क्योंकि ए लोग जो है देश का प्रधानमंत्री वो हमको कहते हैं कि वो प्रधानमंत्री है मेडिया वाले कहते हैं प्रधानमंत्री है मगर मैं ऐसा मानता हूँ कि नरिंदर मोधी वास्तों में प्रधानमंत्री नहीं है RSS के लोग पिछवाडे से इनके पीछे से चला रहे नरेंद्र मोधी वारानशी गए थे 2014 में आपको याद होगा तो वहाँ क्या कहा गंगा मेरी मा है कहा था ना गंगा मेरी मा है तो लोगों ने सोचा उसके माँ का नाम गंगा होगा चलो जाने दो भाई का आमको जंजट पे पढ़ना है हमारे देश में महिलाओं का नाम गंगा होता है इसलिए लोगों ने ध्यान नहीं दिया फिर बाद में उन्होंने कहा भारत माता भी मेरी मा है लोगों ने सोचा इसके तरफ इस तरह का ध्यान देते रहेंगी साली अपनी रोजी रोटी खराब हो जाएगी इसलिए उसके तरफ उन्होंने ध्यान नहीं दिया तीसरी बार कहा भाजवा भी मेरी माँ है तो लोगों ने कहा ये आदमी केवल मा की ही बात करता है बाप की बात करता ही अजीव आदमी है बाई बगेर बाप से हमारे दुनिया में कोई बच्चा पैदा तो होता नहीं है सड़ सड़ साल का हो गया बच्चा बगेर बाप का तो बच्चा होता नहीं है बाप तो जरूर होना चाहिए और इसका भी कोई ने कोई बाप जरूर होगा इतने में नरेंद्र मोदी मतुरा गए और मतुरा जाकर भाशन किया यहां तो गंगा नहीं है यहां जमना है तो जमना भी मेरी माँ है तो लोगों ने कहा चार ठो माँ चार चार मा अरे एक ठो बाप तो होना चाहिए भाई के अबल मा मा और मा की ही बात कर रहे हो अरे भाई बाप की भी तो बात करो कुछ दिन के बाद नरिंद्र मोदी परधान मंत्री हुए साल हो गया साल पुरा होने के बाद दिली में RSS के लोगों ने मिटिंग बुलाई और नरिंद्र मोदी ने सारे मंत्री मंडल को आदेश दिया RSS के मिटिंग में जाना होगा और वहां जो RSS के लोग हैं वो आपको सवाल पूछेंगे उसका जवाब आपको देना होगा ये बात नरिंद्र मोदी ने अपने केबिनेट मिनिस्टरों को कही सारा मंत्री मंडल गया और जब इसकी ख़बर हमें पता चली तो हमने कहा कि ये आदमी मा की बात क्यों कर रहा था क्योंकि लोगों को मा की बात करते करते ये पता नहीं चल रहा था कौन बाप है मगर जब RSS की मीटिंग हुई RSS के मीटिंग में नरिंद्र मोदी ने सारे केबिनेट मिनिस्टरों को सवाल का जवाद देने के लिए कहा तब लोगों को मालूम हुआ कि नरिंद्र मोदी का बाप कौन है कि RSS का सरसंगचालक मोहन भागवत है तो भागवत के सामने शरनागत हो गए नरिंद्र मोदी तो पता चला दुनिया वालों को कि नरिंद्र मोदी का बाप मोहन भागवत है हम केवल वेक्तिगत रूप से बात नहीं कर रहे हैं मैं आपको सविधान का हवाला दे कर कहना चाहता हूँ मैं व्यक्तिगत नुक्ता चुनी की बात नहीं कर रहा हूँ सविधान में लिखा है देश का परधान मंत्री होगा उसका मंत्री मंडल होगा और परधान मंत्री और मंत्री मंडल संसद के प्रती जबाब दे होगा और संसद में अगर कोई भी विरोधी पार्टी का आदमी यंपी संसद सवाल पूछेगा तो संसद में उसका जबाब देना बंधनकारग होगा मगर नरिंद्र मोधी के मंत्री संसद में जबाब नहीं देते है नरिंद्रमोदी ने कहा भागवत को जबाब देना होगा ये सविधान के विरोध में है जब ये सविधान के विरोध का आदेश नरिंद्रमोदी ने दिया तो मैंने सारे देजवर में कहा कि ये आदेश नरिंद्रमोदी का सविधान के विरोध में है ये बरदाश न के विरोध में हमने अभियान चलाया जब अभियान चलाया दो साल हो गया दूसरे साल में आरेशस ने मीटिंग नहीं बुलाई नरिंद्र मोधी RSS के मीटिंग में नहीं गया तो हमने सोचा हमारा तीर निशाने पर लग गया है और अब के बार वो सविधान के प्रती जबाब दे होगा सविधान के प्रती जबाब दे होगा ये कोशिश हम लोग कर रहे है और इसके लिए सारे देजभर में परिवर्तन यात्रा निकाली जा रही है ये परिवर्तन यात्रा लाग कोशिश होने के बावजूद भी बंद नहीं होगी महराष्टा में बॉम्बे में जब ये परिवर्तन यात्रा गई तो मुख्य मंत्री ने डायरेक्ट दो दो कमिश्णर मेरे बाल भेजे किसको रोको हमने कहा पूरी ताकत लगा दो हम रोकेंगे नहीं फड़न वीसको आखिर हमारी बात माननी पड़ी और मुख्य मंत्री के साथ हमने पंगा लिया मगर मुख्य मंत्री ने हम से पंगा नहीं लिया और हमारी परिवर्तन यात्रा जारी रही ये परिवर्तन यात्रा सारे देजभर में चल रही है सेंटल में बिजेपी की सरकार है और तेईस राज्यो में बिजेपी के और समर्थन की सरकार है सारे देजभर में हमारी परिवर् उनको रोकने की जब तक आप लोग हमारे साथ में हैं किसी की बात हम मानने वाले नहीं शिवपाल जी ने कहा अगर आप साथ देंगे हमको आपको कहा आप साथ देंगे तो ये लड़ाई हम लड़ेंगे मैं शिवपाल जी को कहना चाहता हूँ आपके तरफ से उनको अगर हम लिखवा कर देना चाहे तो लिखवा कर दे सकते हम आपके साथ का वादा लिखवा कर देने के तयार है ये लडाई जैसे समाजवादी से कुलर मोर्चा उन्हों ने कहा कि ये गयर राजनितिक संगटन हैं बहुजन कृंधी मोर्चा भी गयर राजनितिक संगटन हैं दोनों मिलके उत्तरपदेश के सडकों पर हम ये लडाई लडने के लिए मैदान में پूरी ताक़ से तयार है अगर शियुपाल जी भी तयार है को हम भी तयार है हाथ खड़े करिए पूरे ताकत के साथ तयार है शियुपाल जी देख लिए आपके लिए तयार है आपको अब हिला हवाली करनी नहीं है संकोच करना नहीं है लोग आपको चाते हैं और जो लोग आपकी सुन नहीं रहे हैं आप जंता को सुनाइए जंता आपकी सुनेगी तो फिर ब्रह्मा भी सुनेगा बाकी लोगों की चिंता करने की दुरुत रही है इसलिए पूरिये थाकत से सारे प्रदेश में ये परिवर्तनी आत्रा कल आजमगर से शुरू हुई 6 अक्टूबर तक गोरुकपूर में इसका समापन होगा लगातार चलेगी अगर शिवपाल जी चाहे तो हर यली में हाजिर हो सकते हैं उनके लिए स्वागत है अभिनंदन है निमंत्रन है अगर वो समय निकाले तयारी हमारी आपको आकर भाशन क करेंगे आपको कोलो एक पैसा खर्चा करना नहीं है आज सारी तैयारी हम करेंगे अगर जो काशिरा के समय में ये का हुआ था तो सारे देश में हल्चल मच गई थी तो मैं चाहता हूँ ये एका दुबारा होना चाहिए और इसके लिए हम पूरी ताकत से तयार है पूरी शक्ति के साथ तयार है आपके मन में कोई संकोज नहीं होना चाहिए इसलिए हाथ खड़े करवाए साथियों एक और बात आपको कहना चाते बहुत लंबी बात नहीं कहना चाते मैं आप लोगों को ये बताना चाता हूँ कि हम लोग इस देश में तमाम 50% लोग इनकी संख्या 85% है और 85% लोग अपने वोट के द्वारा शांती पूर्ण तरीके से जो बाबा सब अमबेट करने सविधान ने हम को ओड का अधिकार दिया उसके आधार पर हम शांती पूर्ण तरीके से कोई हतियार उठाए बगेर परिवर्तन कर सकते हैं कोई हतियार उठाने की जुरुत नहीं है कोई शस्त्र उठाने की दुरत नहीं है मेरा शस्त्र और हतियार पर यकिन नहीं है मेरा शांति पूर्ण तरीके से परिवर्तन पर यकीन है विश्वास है इसके आधार पर ये बात तो इसलिए जो वोट का अधिकार है उसके आधार पर हम ये परिवर्तन कर सकते हैं आने वाले समय में हम शांति पूर्ण तरीके से ये परिवर्तन करना चाहते हैं मगर इस परिवर्तन के लिए सबसे बड़ा अवरोद इवियम मशीन है सबसे बड़ा अवरोद इवियम मशीन है आप लोगों को जानकारी नहीं होगी मैंने सुप्रिम कोड में उत्तरबदेश के चुनाओ के पहले सुप्रिम कोड में केस दायर किया था लोगों को जानकारी नहीं है मेरे पास इवियम मशीन के घोटा लेके दस्तावेजी सबुत है भारत में किसी के पास भी इवियम मशीन के घोटा लेके सबुत नहीं है किवल मेरे पास है और मैंने सुप्रीम कोर्ट में सारे रस्तावेजी सबुद दीए और सारे रस्तावेजी सबुद देने के बाद । 2,016 में मैंने केश दायर किया था तीन मैने या चार मैने में रिزल्ट आना चाहिए था मगर ये अवरोद मेरी केस को चिप जस्टिस ओफ इंडिया ने रजिस्टार को आदेज देने के बाद भी रजिस्टार ने मेरी केस सुप्रिम कोड के जजेस के पास नहीं भेजी दिन दिन बार सुप्रिम कोड के चिप जस्टिस ने आदेज दिया आदेस देने के बाद भी मेरी केस जो है जजेस के पास नहीं भेजी हैरान करने वाली जब भेजी गई तो चुनाव आयोक के पास मेरे सवालों का कोई जबाब नहीं था मेरे सवालों का कोई जबाब चुनाव आयोक नहीं दिया मेरे पास डाकुमेंटरी इविडन्स है जो जवाब उन्होंने दिया उसमें दो जवाब जूटे पाए गए तो हमने दूसरा हलप नामा दाखल करके सुप्रिम कोड के जजेस को कहा चुनाव आयोग ने दो जगा लिखित जूट बोला है अगर चुनाव आयोग लिखित जूट बोल रहा है हलप नामा दाखल करके जूट बोल रहा है तो इसका मतलब ये है कि चुनाव आयोग क्रिमिनल आफेंस कर रहा है जूटा हलप नामा दाखल करना क्रिमिनल आफेंस है और ये क्रिमिनल आफेंस चुनावायोग के लोगों ने किया इसका मेरे पास डाकुमेंटरी इविडन्स है और मैंने सुप्रिम कोड के जजेस को लिख कर दिया ये ये बाते चुनावायोग ने जुट बोला लिखे दिया इसके बावजूद भी चुनावायोग के विरोध में जो कारवायी होनी चाहिए थी वो नहीं हुई मेरे पास आज भी उसके डाकुमेंटरी इविडन्स है अब शक्ता पड़ी तो मैं इंटरनेशनल कोड में इस बात को लेके जाऊंगा आने वाले समय में इसको छोड़ा नहीं जाएगा दूसरी एक और बात में आपको बताना चाहता हूँ 24 अप्रेल 2017 को सुप्रिम कोड ने इवियम मशीन के विरोध में मेरे फेवर में निर नहीं दिया और कहा सारे देजभर में केवल इवियम मशीन के आधार पर फ्री फेर एंड ट्रांसपरंट चुनाव नहीं हो सकता सुप्रिम कोड कहता है के इवियम मशीन के आधार पर केवल इवियम मशीन के आधार पर फ्री फेर एंड ट्रांसपरंट चुनाव नहीं हो सकता सुप्रिम कोड का आदेश है लिखीत आदेश है अगर किसी को चाहिए तो मेरे से ले ले लेना हैरान करने वाली बात है देने के बावजूद भी 8 अक्टूबर 2013 को आदेश दिया मगर आज तक अगबार वालों ने आज तक मीडिया वालों ने सुप्रिम कोड की उस आदेश की खबर अगबार में नहीं चापी और टीवी वालों सुप्रिम कोड के आदेश की खबर नहीं दी इसके विरोध सुप्रिम कोड में गए और सारे देश भर में इवियम मशीन के खोटा ले को पकड़ने के लिए सुप्रिम कोड ने मशीन का आदेश दिया 24 अपरेल 2017 को 11 मार्च 2017 को उत्तर पदेश विधान सभा का चुनाव रिजल्ट आया मैंने केस दायर किया 2016 को 2016 को होता विधान सभा जान बूचकर मेरे केस को डिले किया गया डिले किया गया इसके मेरे पास डाकुमेंटरी इविडन्स है ये मामला आने वाले समय में मैं सारे देश भर में उठाने वाला हूँ दूसरी एक और बात भी मैं आप लोगों को बताना चाहता हूँ ये फैसला तब हाया जब मैंने केस दायर किया तो चीफ इलेक्शन कमिश्णर ने परधान मंत्री को चिठ्ठी लिखी भारत के इतिहास में चुनावी इतिहास में आज तक चुनाव आयोग केवल मात्र होम मिनिस्टर को या लौ मिनिस्टर को मगर मेरे केस की वज़े से चुनाव आयुक को प्रधान मंत्री को चिट्थी लिखनी पड़ी और उस चिट्थी में मिस्टर जैदी जो चुनाव कमिश्णर थे मुख्य आयुक तथे कमिश्णर थे उन्होंने चिट्थी में कहा वामन मेश्राम ने हमारे खिलाब कंटेम्ट आप कोट की केस दायर की है यदि अगले सुनवाई में प्रधान मंत्री जी ने 3567 करोड रुपया पेपर ट्रेल मशीन खरिदने के लिए मंजूर नहीं किया तो अगले सुनवाई में सुप्रिम कोट चुनाव कमिश्णरों को जेल में भेजने का आदेश दे सकती चुनाव कमिश्णर ने चिट्थी प्रधान मंत्री को लिखी रेकॉर्डड इंडियन एक्सप्रेस के फ्रंट पेज पर चपी उसमें उन लोगोंने मेरा नाम नहीं चापा मेरा नाम चापने कि मुझे कोई जरूरत नहीं है पहले नेशनल इंटरनेशनल प्रेसिडेंट हूँ इसके उपर जाने का कोई मतलब नहीं उपर जाने का तो मतलब उपर जाने का तो पहले मेरे नाम को मैं पहले ही नैशनल इंटरनेशनल प्रेसिडेंट हूँ अमरिका योरोप में छती देशों में मेरा संगठन चल रहा है मुझे नाम से कोई मतलब नहीं है लोक तंत्र को बचाना जरूरी है जैसे ही चिठ्ठी मिली परधान मंत्री को चिठ्ठी मिली मिल सड़ सड़ करोर रुपया पेपर टेल मशीन खरिदने के लिए मंजूर किया आपके नो बजे टीवी पे खबर आई कि तीन हजार पांसो सड़ सड़ करोर रुपया नरंद्रमोदी ने मंजूर किया क्यों मंजूर किया अगबार वालों ने नहीं चापा टीवी वालों ने नहीं चापा नहीं चापने हमें तो मालूम है हमार पास रेकॉर्डेट तो इस तरह से ये केस जो है जिसके आधार पर इवियम मशीन का घोता दा पकड़ने वाली मशीन वेपर ट्रेल मशीन इस सोप्रिम कोट ने 8 अक्टूबर 2013 को निरनय दिया उस निरनय में सोप्रिम कोट कहता है Free, Fair and Transparent चुनाव इवियम मशिन से नहीं हो सकता लिखेता देख क्या कहा Free, Fair and Transparent चुनाव इवियम मशिन से नहीं हो सकता इसलिए Free, Fair and Transparent चुनाव संपन कराने के लिए Paper, Tail, मशिन जोड़ना होगा 8 October 2013 को निर्ने दिया 2014 में लोग सभा का चुनाव हुआ चुनाव आयोग ने कांग्रेस के साथ BJP के साथ मिलकर Paper, Tail, Machine नहीं लगाया Paper, Tail, Machine सारे देज़ भर में भारत में आप सुनकर हैरान हो जाओगे सोप्रिम कोट कोई मेजिस्टेट की कोट नहीं है सोप्रिम कोट, Apex कोट है और उसके विरोध में कोई उपर अदालत नहीं है देश की सबसे बड़ी अदालत है उन्होंने आदेश दिया चुनाव आयोग ने उसके आदेश को नहीं माना ओ, उसके आदेश को ना मान कर आदेश दिया सोप्रिम कोट के चीफ जस्टिस ने जस्टिस सदाशीवम आदेश चुनाव आयोग ने नहीं दिया और बगेर पेपर टेल के चुनाव हुआ 2014 का 2014 का चुनाव घोटाले से चुनाव हुआ और घोटाले की वज़े से बारतिय जनता पार्टी चुनाव जीती और चुनाव जीतने के बाद चुनाव आयोग ने आठ लाख इवियम मशीन को कबाल में बेचने का आदेश दिया कितने लोगों को पता है मेरे पास तो डाकुमेंटर इविडेंस है चुनाव आयोग ने जिन मशीनों पर चुनाव कंडेक्ट करवाया वो एवियम मशीने आठ लाख इवियम मशीने चुनाव आयोग ने कबाल में बेचने का आदेश दिया इसका मेरे पास डाकुमेंटर इविडेंस है मैंने चुनाव आयोग को पूछा हाँ हमने आठ लाग इवियम मशीन कबार में बेचने का फैसला किया लिखित मेरे पात आदेश है चुनाव आयोग ने मुझे लिख कर दिया सारी जितनी बाते कह रहा हूं सारे डाकुमेंटरी इविडन्स है सारी बाते सुप्रेम कोट को लिख कर दिया इसलिए ये बाते मैं डंके की चोट पर कह रहा हूँ और हैरान करने वाली बात आगे सुनिए आप लोगों के साथ कितना बड़ा धोका हो रहा है पेपर ट्रेल मशीन का आदेश सुप्रिम कोट ने दिया देने के बाद Central Government, Law Minister और चुनाव आयोग ने मिलकर अगे मिलकर EVM मशीन का सुप्रिम कोट ने दिया रिकाउंटिंग होना चाहिए कागज के टुकडे का रिकाउंटिंग होना चाहिए पेपर ट्रेल का रिकाउंटिंग होना चाहिए कागज के टुकडे का रिकाउंटिंग होना चाहिए प्यारा नंबर 28 सुप्रिम कोड का आदेश है पेपर टेल का रिकाउंटिंग होना चाहिए आज तक चुनाव आयोग ने पेपर टेल मशीन का कागज के टुकडों का कोई रिकाउंटिंग नहीं किया कोई रिकाउंटिंग करने का काम नहीं किया चुनाव आयोग ने वेपर तेल का रिकाउंटिंग करने का काम नहीं किया ये काम चुनाव आयोग ने किया इससे सिद्ध होता है कि चुनाव आयोग को मालूम है सेंटल गवर्मेंट को मालूम है लौ मिनिस्टर को मालूम है कागच के टुकडे की गिंती होते ही इवियम का घोटाला पकड में आए गोटाला पकड नहीं के लिए तो सुप्रीम कोट ने आ दे दिया मेरे पास डाकुमेंटरी इविडन्स है मैंने कई जगा रिकाउंटिंग के अप्लिकेशन करवाए चुनावायोग ने रिकाउंटिंग करने से इनकार कर दिया यह भी डुकुमेंटरी इविडन्स है सारे डुकुमेंटरी इविडन्स के आधार पर बोल रहा हो चुनावायोग देश में घोटा ला करके खुद चुनाव करवा रहा है चुनावायोग खुद ही इस घोटाले में सामिल है और अगर चुनावायोग पर मैं ये जो आरोप लगा रहा हूँ अगर ये आरोप छूट है तो चुनावायोग को चुनावती देता हूँ वो मेरे खिलाफ केज दायर करे चुनाओ आयोग को मैं चुनाओ दी बेता हूँ वो मेरे खिलाफ केज दायर करे फिर मैं सुप्रेम कोड में देख लेता मेरे पास सारी डाकुमेंटरी इविडंस है इविडंस के आधार पर बात कर रहा हूँ इसलिए साथियों आप लड़ रहे हो आपके ओड़ भी ज़्यादा है जिसके पास नोट ज़्यादा है उसके पास ओड़ ज़्यादा नहीं है शोपाल जी जिसके पास नोट ज़्यादा है उसके पास ओड़ ज़्यादा नहीं है जिसके पास नोट नहीं होते है वो नोटों की चोरी करता है जिसके पास नोट नहीं होते है वो नोटों की चोरी करता है जिसके पास ओट नहीं होते है वो ओटों की चोरी करता है ओटो की चोरी करने के लिए बिजेपी और कांग्रेस और कांग्रेस और बिजेपी ने मिलकर ए एवियम मशीन लाया है एवियम मशीन उनको जितवा रहा ये पास डाकुमेंटरी इविडेंस है इसलिए साथियों आने वाले समय में सारे देश भर में ये लड़ाई लड़ी जाएगी और अभी छे नौमबर को दिल्ली में सारे देश की बहुत बड़ी रैली आल इंडिया की रैली एवियम मशीन के विरोध में हम कर रहे दिल्ली में कर रहे बहुत बड़ी रैली कर रहे और उसके बाद बहुत बड़ा धमाका होगा बहुत बड़ा निर्णे होगा शिवपाल जी को अभी से आमंतरंग दे रहा हूँ तो इसलिए बहुत बड़ा धमाका होगा EVM मशीन के विरोध में सारे देजभर में होगा अभी मैं उस बात को घोशिद नहीं करना चाहता हूँ मगर बड़ा धमाका होगा फिर सारे देजभर में इन लोगों को हम देखेंगे कि तुम वोटो की चोरी कैसे करते हो देखते हैं आप की संख्या ज़्यादा है आप लड़ाई लड़ रहे हैं 2004 के पहले किसान आत्महत्या नहीं करते थी 2004 में EVM मशिन आई और 2004 के बाद किसानों की आत्महत्या शुरू पहले पार्टिया मानती थी किसानों के समर्थन के बगएर सेंट्रल में कोई सरकार नहीं बन सकती अभी वो सरकार ये मानती है कि अभी किसानों की हमें कोई जरूरत नहीं है हमें इवियम मशीन की जरूरत है इवियम से चुनाव जीतेंगे किसानों की कोई जरूरत नहीं है किसान आत्मत्या कर ले किसान सामुही का आत्मत्या कर ले उनके बेटे बेटिये भी कर ले हम उनके तरफ ध्यान देने के लिए तयार नहीं है ये लड़ाई साथियों हमको लड़ने होगी किसान जो आत्मत्या कर रहे है उसकी एक बड़ी वज़ा एवियम मशीन है क्योंकि उनको गैरंटी हो गई है किसान वोड़ दे या ना दे हम दिल्ली में जरूर पहुचे एवियम मशीन की बज़े से उनको ऐसा लगता है इसलिए एवियम मशीन का बंदोबस्त करना होगा और एवियम मशीन का बंदोबस्त करने के लिए हमारे पास सारे के सारे सबूत है मैं आपको आखरी बात कहे कर अपनी बात समाप्त करना चाहतू चुनाव आयोग ने पेपर ट्रेल मशीन के लिए जो रूल बनाए जो सुप्रिम कोट ने आदेश दिया उत आदेश के विरोध में है सुप्रिम कोट के आदेश के विरोध में चुनाव आयोग को कोई रूल बनाने का अधिकार नहीं मगर चुनाव आयोग ने ऐसे रूल बनाए जिससे कंटेम टाप कोट होता है सुप्रिम कोट का मेरे पास टाकुमेंटरी विटन्स है और जो रूल चुनाव आयोग ने बनाए उसको आल अपोजिशन पार्टी में या आल पार्टी मिटिंग में चुनाव आयोग ने माननेता नहीं ली मैं खाज बात शियुपाल जी को भी बताना चाहता हूँ बहुत खाज बात कि ये जो रूल बनाए ये सारे देश के लोग तंतर के लिए बनाए केवल बीजेपी के लिए या कांगरेस के लिए नहीं बनाए सारे देश के लोग तंतर के लिए बनाए तो सारी पार्टीों के मिटिंग में ए रूल अपरूल होना चाहिए था सारे पार्टियों के मिटिंग में आल पार्टी मिटिंग में ए अप्रूल होना चाहिए था मगर चुनाव आयोग ने अप्रूल नहीं लिया मैंने चुनाव आयोग को पूछा क्या आल पार्टी अप्रूल इस रूल को है उनके पास मेरे सवालों का कोई चबाद नहीं है इसका मतलब है पार्टी जो रिकोगनाईज है उनका अपरूल नहीं है वो रूल असवैधानिक है और सुप्रेम कोड के आदेश के विरोद में है इसलिए आने वाले समय में चुनाव आयोक के विरोद में और इवियम मशीन के विरोद में बहुत बड़ा राष्टी इस्तर का आंदोलन चलाया जाएगा 19 के पहले पहले ये अभिहान चलाया जाएगा उसमें हमारी मुख्य मांग होगी कि पेपर टेल से जो कागद निकलता है उस कागद की रिकाउंटिंग होनी चाहिए हमारा ये कहना नहीं है बैलेट पेपर से होनी चाहिए यदि पेपर टेल मशीन से जो कागद निकलता है उस कागद निकलता है तो भी इवियम का घोटाला पकड़ में आएगा और सही और सही राय भारत के प्रजा की पता चलेगी इससे वास्तविक लोगतंत्र बच जाएगा ऐसा करना होगा ऐसा करने के लिए आप सभी लोगों का साथ सयोग होगा इस आशा और इस वास के साथ एक बात आखरी कहकर दुबारा ये बात कहना चाहता हूँ अगर शिवपाल जी प्रदेश में और देश में अगर ये गरीब गुरुबा की लडाई तमाम पिछड़े वर्क की लडाई लड़ना चाहते हैं उनके साथ कंदे से कंदा मिला कर उत्तर पदेश में और सारे देश भर पान सो उन्चाली जीलो में 31 राज्यो में जहां शिवपाल जी का नहीं है वहाँ भी मैं उनको लेके जा सका अगर वो चलना चाहते देश भर में हमारा पान सो उन्चाली जीलो में साड़े तीन हजार तेसिलो में 22,000 ब्लोक में तेड़ राख गाओं में नेटवर्क फैला हुआ है एक कोई सामान ने संगटर नहीं है एक कैडर बेस और्गनाईजेशन है और एड से एड बजाने के लिए हम लोगों ने शुरू किया है जो आरे सेस के लोग कैडर बेस का दावा करते हैं उन लोगों को हमारे बारे में पूछो ज़ना तो पता चलता है उनको कितना खौक खाते है उनको मालूम है हमारी ताकत का इसाथ तो इसलिए शिव επाल जी साथ दे हम उनका साथ दे देने के लिए तयार है और उनको अभान करते हुए वो मैड़ान में सारे प्रदे सारे रेज़ वर्ग में उतर जाए हम मिल जूलकर तमाम पिछड़े वर्ग की लड़ाई जब तक न्याई नहीं मिलता तब तक ये लड़ाई जारी रहेगी बिच में बिलकुल रोकी नहीं जाएगी ये लड़ाई जारी रहेगी और तमाम पिछड़े वर्गों को न्याय मिलेगा तो मैं दावे के साथ कहता हूँ मुसल्मानों के साथ जो विवार हो रहा है जो माइनुर्टी के साथ विवार हो रहा है वो पूरी तरह से बंद कर दिया जाएगा पूरी ताकस से रोका जाएगा तो मुसल्मानों को और तमाम पिश्ड़े वर्क के लोगों को भी मैं ये अनुरूद करता हूँ इस अभियान इस अंदुलन का साथ देंगे आपने मिरी बात ध्यान से सुनी इसके लिए आभार दन्यवार